अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले अंडे की भूर्जी बनाने के लिए हमें हरी मिच मैंने चार काट लिया है बारिक बारिक ये प्याज मैंने एक बड़ी प्याज को बारिक काट लिया एक टमाटर इसको भी मैंने काट के रख लिया है मैंने इदर कढ़ाई चढ़ा दिया कढ़ाई गरम हो गई है अब इसमें हम तेल डालते हैं यह मैंने तेल डाल दिया जब तेल गरम हो जाएगा तब इसमें हम हरी मेच टालेगे अब प्याज डाल देंगे प्याज दाल देंगे प्याज बूण गई है इसको इतना ही बून गई है अब इसमें हम तमाटा डाल देंगे तो अनल देगे अब इसमें नमस दाल देंगे, तमाटर को अच्छे से जड़ाओं, अब इसमें नमस दाल देंगे, अब इसमें नमस दाल देंगे, आजी छोटी चलमा धनिया, अब इसमें हम थोरी सी पाव वजी मसाला दाल देंगे, अब मैंने पांच अंडे ले लिए, अब इसको हम फोर्ड लेंगे, इसको अब मैंने पांच अंडे ले लिये, अब इसको हम फेट ले लेंगे, इसको अब इसको फेट लेंगे, इसको एक्सले फेट ले, इतने मारे मासाले बुन गया है अब इसमें हम आधा अंडे डाल दोंगी और मिला दोंगी एक बार में पूरी अंडे ना डाले अब हम यह बाकी भी अंडे इसमें डाल देंगे अब दो मिनट और लगेंगे अब भुजी तयार हो जाएगी अब इसमें हम थोड़ी से धायाग पत्ति आइट कर लेंगे अब हमारी अंडे की भूजी तयार है अब इसको हम प्लेट में निकाल लेते हैं अब हमारी अंडे की भूजी बनके तयार हो गए एक पर आप भी जरूर ट्राइ करें अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक अन सब्सक्राइब जरूर करें झाल झाल